जय अघोर। मेरे जितने भी साधक साधिकाएं भाई बहन है, मेरे जितने भी गृहस्थ साधक साधिकाएं है, जो साधक साधिकाएं नहीं है उनके लिए आज एक बेहतर उपाय लाया हूँ। और साधक साधिकाएं है उनके लिए भी, खास करके जो गृहिणी है, जो घर की औरतें हैं, मेरी माताओं को, मेरी बहनों के लिए एक ऐसा कारगर उपाय, और ये पुरुष भी कर सकते हैं। जिन लोगों के घर में धन की समस्या हो, जिन लोगों के घर में धन टिकता नहीं है, धन आता है पर टिकता नहीं है, जिन लोगों की घर में हमेशा कलह लगा रहता है, जिन लोगों के घर में बरकतें नहीं होते रहते, उन्नति होने का नामो निशान नहीं है, उन लोगों के लिए एक छोटा सा उपाय करने के लिए बोलूँगा। सबसे आसान उपाय, सबसे कारगर उपाय, करोगी चमत्कार दिखोगी, नहीं करोगी कुछ नहीं मिलेगा। बैठने से अच्छा है कुछ भी करके अपनी इच्छा को पूर्ति करें। और मेरे जितने भी क्रिया है, कोई भी इंसान अगर दिल से करेगा तो उसकी चाहत हमेशा पूरा हुआ है, आगे भी होता रहेगा। तो ये क्रिया है माता लक्ष्मी जी का। आपको करना क्या है, पंच धातु में से आपकी सक्षम के हिसाब से एक धातु का चयन करें। वो क्या है पंच धातु, वो आप सबको बता देता हूँ। चांदी, सोने, तांबे, पीतल, सीसा। ठीक है, ये पांच धातु है। पांच में से अपनी सक्षम के हिसाब से किसी एक धातु का चयन करें और उसमें किसी जो मूर्ति बनाते हैं मूर्तिकार, ठीक है, जो जो सोनार कहते हैं जिसको सोने से बनाता है या फिर उसे किसी भी धातु दे तो वो मूर्ति का आकार बना देता है, उसको क्या करना है, आप कोई सा भी एक धातु दे दीजिए उसको और बोलिएगा अपने हिसाब से माँ लक्ष्मी का मूर्ति तैयार करने के लिए। छोटा सा हो, बड़ा नहीं हो, छोटा सा भी, जितना छोटा सा अपने सक्षम के हिसाब से हो वो चलेगा। तो महालक्ष्मी का मूर्ति किस तरीके से होना चाहिए, ध्यान रखिएगा, मेरे एक एक बात को गौर से ध्यान रखिए के सुनिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा आसानी से। कमल पर लक्ष्मी पूर्ण रूप से विराजमान हो, ध्यान रखिएगा, और कमल से बाहर उनका पैर नहीं हो, कमल के अंदर, ठीक है, पैर यानी पाव जो कहते हैं, ठीक है। और पंचधातु में से किसी भी एक धातु का हो वो। बाजू में स्वर्ण कलश से हाथियों के द्वारा उनको स्नान कराई जाते हो, ठीक, एक हाथ में कमल और एक हाथ में धन वर्षा कराती हो, आशीर्वाद स्वरूप जैसे धन निकलती हो वैसे ऐसे मूर्ति बनाइए। और ऐसे मूर्ति को आप किसी भी गुरुवार के दिन जब मूर्तिकार बना लेगा तो उससे सिर्फ गुरुवार के दिन ही जाइए और उसे लेके आइए। ये उपाय कारीगर है, सौ टक्का कारीगर है। मैंने जितने शिष्यों से करवाया हूँ बहुत ही कारीगर है। आज आप सबको दे रहा हूँ क्योंकि लोग आज की दौर पे काफ़ी दिक्कतें झेल रहे, कर्ज से काफ़ी परेशानी है, जिनके घर में पैसा टिक नहीं रहा है, किसी भी किसी कारण चले जा रहा है, इस वजह से दिया हूँ आज रात। आज ये सब चीज़ें इसीलिए आपको सबको बता रहा हूँ। ठीक, और उस मूर्ति को लाके रोज़ पंचोपचार पूजन करना है। पंचोपचार पूजन यानी सबसे आसान चीज़ है, जिनको संस्कृत का मंत्र नहीं आता है, पढ़ने की मंत्र पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। ठीक है, माँ को पूजा मतलब माता जी को घर में लाके रोज़ क्या करना है, उनको स्नान कराना है, साफ कपड़े में उनको पोंछ देना है, फिर उनको एक धागा या अपने कपड़े जो है लाल चुनरी सक्षम के हिसाब से देना है। और उसी कपड़े को दूसरे दिन भी धो के भी दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, दो कपड़ा लाइए, दो जोड़ी लेके, एक कपड़े को एक दिन दिए, दूसरे दिन उसको धो दीजिए, तीसरे दिन उसको दे दीजिए, दूसरे दिन ऐसे ऐसे करके दीजिएगा। ठीक है, रोज़ पूजा करना है पंचोपचार पूजन। पंचोपचार पूजन क्या है? माता को आह्वान करना है, उनको स्नान कराना है, धूप दीप नैवेद्य पुष्प, ठीक है, पुष्प यानी किसी भी तरह का पुष्प दे दीजिए, धूप तो पता है, धूप बत्ती अगरबत्ती जो भी है आपकी सक्षम के हिसाब से, दीपक जगा दीजिए उनके सामने। मंत्र पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, मैं बता रहा हूँ, ठीक है, दिल से करो, भाव के साथ करो, मंत्र की आवश्यकता नहीं है। उसके बाद नैवेद्य यानी भोग कुछ भी दे दीजिए आप, मीठे पतासे हो या फिर चीनी हो या फिर हो सके तो फल हो, जो घर में है उसको चढ़ा दीजिए। ऐसा नहीं कि कोई नॉन वेज या ऐसा कुछ भी मत कीजिएगा, लहसुन प्याज इन सब चीज़ों से बना हुआ चीज़ें मत चढ़ाइएगा। मीठा हो, शक्कर हो चलेगा, बतासे हो चलेगा, ठीक है। ये है पंचोपचार पूजन। और साथ में एक खास चीज़ है, कमल युक्त चंदन या अष्टगंध का मिश्रित, ठीक, अष्टगंध के मिश्रित एक टीका बनाई, टिक्की बनाई, जैसे एक जो माथे पे लगाते हैं ना, वैसे मा, माता जी को पूजा के बाद या पूजा से पहले लगा दीजिए, स्नान कराने के बाद, ठीक है। बस इतना ही करिए और चमत्कार देखिए। घर में आपको कहीं से ना कहीं से पैसा खींचते हुए आएगा। किसी भी व्यापार में आप आगे बढ़ रहे हो तो वो नुकसान नहीं होगा। बस हर वो दिन ये ध्यान से सुबह एक टाइम एक टाइम करो चलेगा, ध्यान से करो, मतलब दिल से करो, ठीक, इतना ही काफ़ी है। माता जी का कृपा किस तरीके से आपको बरस रहा है, आपका व्यापार हो, आपकी नौकरी हो, आपकी कोई भी काम हो, इतनी तेज़ी से आप दिन दुगुनी चार चौगुनी जैसे उन्नति कहते हैं, वही आप देखने को मिलेगा, ठीक। ये क्रिया को बस दिल से करो। जय योग राडू।